वर्कम टू डिफेंस अमजी DRDO, Defense Research and Development Organization अपने तक्नीकी के बल पर भारती सेना को अत्याधनिक और उन्नत बनाने का हर संभव प्रयास कर रहा है हाल ही में DRDO के द्वारा कई अत्याधनिक हदियारों का डेवलप्मेंट किया गया जिसका इस्तमाल भारती सेना के साथ साथ विश में भी निर्यात किया जा रहा है आने वाला समय DRDO के लिए और महत्पुन होने वाला है क्योंकि DRDO का अप्रयास भारती सेना के लिए हर संभव हदियारों को उपलब्द कराने पर है DRDO ये नहीं चाहता कि भारत अब किसी भी विदेशी हतियारों पर निर्बर रहे जो भी आवश्यक हतियार हैं उनका उत्पादन भारत में ही मेकिन इंडिया इनिसिटिव के तहत होना चाहिए इसका सीधा सीधा लाब भारत की रक्षा जरूरत और राष्टी सुरक्षा की दृष्टी से भी बहुत महत्पुर्ण होने बाला है DRDO की द्वारा हाल ही में बनाए गए कई ऐसी विमान भारती सेना में अपनी महत्पुर भूमी का निभा रहे हैं जिसका की सीधा लाब भारत को मिल रहा है भारत वैश्विक पडल पर रक्षा उत्पादों के निर्याद की दृष्टी से भी अक्रिम पंक्ती की ओर बढ़ता नजर आ रहा है आने वाला समय भारत के लिए बहुत क्रादिकारी होने वाला है क्योंकि DRDO जिस गती से काम कर रही है उसका सीधा सीधा लाब भारत की प्रतेक जनता और भारत के गौरव को मिलने वाला है आप सभी को DRDO के लिए एक बार जैहिंद तो लिखना ही होगा हम सभी पुनार मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैभारत